हलो वियर्स मेरे चैनल में आपका फिर से एक बार बहुत-बहुत स्वागत है यदि आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ना करा हो तो आप इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि मेरे द्वारा अपलोड करी नई वीडियो आप तक जरूर पहुत सके आज हम उन जातकों के बारे में बात करेंगे जिनके नाम का प्रथम अक्षर अल्फावेट E से स्टार्ट होता है ये सबी जातक व्रिशक राशी के अंतरगत आते हैं हर व्यक्ति के जीवन में उसके नाम का प्रथम अक्षर काफी महत रखता है हम इंसान के पूरे व्यक्तित के बारे में पता लगा सकते हैं उसके प्रतम अक्षर से वैसे तो जनम पत्री देखकर भी हम व्यक्ति के पूरे व्यक्तित के बारे में पता लगा सकते हैं लगन के प्रतम घर में कौन से ग्रह बैठे हैं उसे देखकर प्रभी उसकी शारेक सरचना, उसका सभाव, उसका करियर तता उसे प्यार में सफलता मिलेगी कि सफलता ये सबी बाते हम जान सकते हैं लेकिन आज मैं इस वीडियो में आपको उसके प्रथम अक्षर से उसका सभाव, उसकी शारेक सरचना, उसका करियर, उसे प्यार में सफलत सफलता मिलेगए ये सबी बाते इस वीडियो में बताऊंगी मैं आपको बहुत अधिक क्या लगेगा इसकी बिना चिंता करे ईए उसकी मुक पर ही सब कुछ देते हैं दूसरे इनसान को बुरा लगे लेकिन इनके मण में चलगपट की भावना बिल्कुल भी नहीं होती है दोस्तों जो इनके मन में होता है वे इनके मुख पर होता है सेकंड पंड हम लेते हैं इनकी शारीरिक सरचना किस तरकी की होती है ये स्मार्ट होते हैं आकर्शक होते हैं ये शारीरिक प्रूप से शक्तिचाली होते हैं ये सुन्दर होते हैं थर्ड पॉइंट हम लेते हैं करियर के बारे में, यह बहुत ही अधिक महनती होते हैं, महनत से पीछे बिलकुल भी नहीं हटते हैं दोस्तों, और महनत से ही यह अपने लक्ष को प्राप्त करने वाले होते हैं, जिस भी शेतर से जुड़े वे होते हैं, उसमें उचाईयों को होते हैं, और अपने लक्ष को प्राप्त करने वाले होते हैं, फोर्थ पॉइंट हम लेते हैं, प्यार के बारे में, इन्हें सफलता मिलेगी कि असफलता, प्यार के मामले में यह रोमांटिक किसम के इसान होते हैं, इनके जीवन में एक दो फ्लर्ट तो होना ही निश्य थे यानि कि हम कह सकते हैं फ्लर्टी इंसान होते हैं लेकिन शादी जिस से करते हैं दोस्तों ध्यान से सुनिए जिस इनसान से भी ये शादी करते हैं उसे पूरी इमानदरी से ये निभाते हैं उन्हें कभी भी धोका नहीं देते हैं और सामजिक रूप से भी ये बहुती सुद् पार चड़ाव इन्हें होता है या भी कोई भी परेशानी होती है तो ये अगर मेरी राय माने तो ये शनिवार को सुन्दर कान का पाट करना शुरू कर दे तो ये इनके लिए बहुती लाप्रद्र होगा और ये हीरा एम नीलम भी धारन कर सकते हैं और ये आध्यान से अत्व ये मेडिटेशन से जुड़े तो ये इनके लिए बहुती शुब होगा ये थी एक छोटी सी जानकरी अल्फाबेट E से स्टार्ट होने वाले जात्कों के बारे में यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें और कमें जरूर करें दोस्तों, आपके सुझाओ को मैं नेक्स्ट वीडियो में इंक्लूड करते हुए आपके लिए बैटर से बैटर वीडियो बनाने की कोशिस कर सको, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक्यू और बाबाई